हलो फ्रेंड्स गुड मॉर्णिंग को विवन यूथ मैट्स ससी दुहजार तेश चोवीस 15600 पलस बुक से अलजेब्रा का टैप टू का किप्संस नंबर 76 से इस विडियो में कंटिन्यू करते हैं और मैक्सिमम हम किप्संस नंबर 100 तक इस विडियो में आपको कराएंगे तो देखें किप्संस नंबर 6 तर पुछा था ससी सिजियल टीर बन 188 दुहज़ेर की सिप्ट बन में यदि एकस पलस बाई बरबर 3 है एक बटा एकस पलस एक बटा बाई बरबर माइनस 3 बटे 10 है तो एक स्कॉर पलस बाई ये स्कॉर का मान ज्याद करें तो एक बटा एकस पलस एक बटा बाई बरबर माइनस 3 बटा 10 है इससे सोलों करेंगे एकस और बाई का एलसियम एकस बाई हो जाएगा और एक गुना बाई तो बाई पलस एकस बरबर कितना माइनस 3 बटे 10 है अब देखिए बाई पलस एकस का मान आपको दिया है 3 एकस पलस बाई बरबर 3 है यानि कि y पलस x का स्थार्ट पर हम कितना रखेंगे 3 तो 3 बटे x by बराबर हो जाएगा माइनस 3 बटे 10 अब देखिए ये 3 से कैंसल करेंगे 1 ती या 3 और इधर भी 1 ती या 3 यानि कि 1 बटे x by बराबर माइनस 1 बटा 10 है तो इसका उल्टा करेंगे यानि कि 1 बटा x by का उल्टा तो x by होगा बराबर माइनस 1 बटे 10 का उल्टा तो माइनस 10 बटा 1 यानि कि माइनस 10 तो x by बराबर कितना हो गया माइनस 10 x स्क्वार पलस y स्क्वार का मान आपको ग्याद करना है तो x plus y बराबर 3 दिया था, तो दोनों तरफ square कर देंगे, that means x plus y का whole square बराबर 3 का square यह निकी 9, x plus y का whole square का formula लिखेंगे, x square plus y square plus 2xy बराबर 9, अब देखिए x square plus y square बराबर क्या हो जाएगा, यह 9 है, और plus 2xy उधर जाएगा, तो minus 2xy, अब यहाँ पर 9 minus 2xy, मतलब x by का माल कितना दिया है, minus 10, तो यहाँ minus 10 रखेंगे, that means 9, और minus गुणा minus तो पलस होगा, 2 गुणा 10, यह निकी 20, तो 29 आपका options number a दिया है, तो options number a आपका correct answer है, इसके बाद देखिए questions number 77, Qs नमबर देखिए, 77, SSE CGL tier 1, 24-7-2021, यह Qs पूछा था, यहाँ देखिए लिखा है, यहाँ देखिए लिखा है, यदि a पे पावर 4 पलस b पे पावर 4 पलस a square b square बरबर 273 है, a square plus b square minus a b बरबर 21 है, तो 1 बटा a plus 1 बटा b का मान ग्याब करें, तो आपसे पूछा है, 1 बटा a plus 1 बटा b का मान, तो यहाँ पर a और b का LCM क्या होगा, a b आपका LCM हो जाएगा, 1 गुना b, तो b होगा, पलस a गुना 1 तो a होगा, यानि कि b plus a बटा a b, यहाँ सजाकर करके हम लिख सकते हैं, b plus a को a plus b, तो a plus b बटा a b, इस का मान आपको ग्याद करना है, तो a plus b का मान आपको निकलना होगा, और a b का मान भी आपको निकलना तो देखिये एक formula होता है जो लिखते हैं यहाँ पर a पे पावर 4 पलस b पे पावर 4 पलस a² b² बराबर a² पलस b² पलस ab into a² पलस b² माइनस ab तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह आपके प्रस्ट में 273 दिया है वराबर यह आपको justice में नहीं दिया है तो इसे ऐसे ही रह ने ददेते हैं a square plus b square plus a b और यह आपके प्रस्पमें दिया है 21 तो यहाँ पर हमें लिखा 21 तो यहाँ देखिए यनि की a square plus b square plus a b गुना 21 वराबर आपका 278 है तो हम बोल सकते हैं 21 से इससे cancel करेगे तो कितना बार में cancel होगा 21 से कम 21 उसके बार 27-21 यानि कि 6 फिर 6 और 3 23-23 तेरा बार में cancel हो जाता है तो बोलेंगे A square plus B square plus AB बरबर कितना हो गया 13 और यह आपके प्रस्ट में दिया था A square plus B square minus AB बरबर कितना 21 इसे हमने equation 1 माना और इसे equation 2 माना यानि कि plus AB है जिसे हमने equation 1 माना है और minus AB बाले को equation 2 हमने माना है तो सबसे पहले क्या करते हैं equation 1 और equation 2 को हम जोड़ देते हैं तो क्या रिजल्ट आएगा दोनों को जोड़ने पर यह plus AB minus AB कैंसल हो जाएगा तो A square A square यानि कि 2A square plus B square B square 2B square यानि कि 2A square plus 2B square तो 2 हम कॉमन ले लेंगे तो A square plus B square होगा बराबर यहां देखिए 13 plus 21 कितना होगा तो 13 और 20 को जोड़ेंगे तो 3 और 4 फिर 1 और 2 3 इस तरह से और यह 2 से कैंसल करेंगे 17 दुनी 34 यानि कि A square plus B square बराबर कितना हो गया 17 अब देखिए क्या करते हैं equation 1 से equation 2 को घटाते हैं इस तरह से तो क्या result होगा जो देखिए यहां पर minus हो जाएगा तो यह cancel हो जाएगा यहां भी minus होगा तो यह cancel हो जाएगा यहां पर plus होगा तो plus B plus B यानि कि plus 2AB बराबर 13 minus 21 तो minus कितना होगा इस तरह से अब देखिए next step आपको A plus B कमान निकालना है यहां पर हम A B कमान भी निकाल जेते हैं क्या होगा A B कमान तो दो चोक के 8 कैसिल कर दिजिए तो यहां से हम बोल सकते हैं A B बराबर कितना होगा minus 4 अब देखिए A कस्टेप आओ सबसे पहले A plus B का whole square का formula सभी को आता होगा A square plus B square plus 2AB तो यहां से हम A plus B बरबर बोल सकते हैं A square उधर जाएगा तो यह आपका root under 20 तरह से हो जाएगा तो देखिए यहां पर A plus B कमान भी निकालेगे तो A square plus B square कमान है 17 फिर पलस 2AB तो 2AB कमान कितना minus 8 था यहां से आप देख सकते हैं यहां लिख देते हैं कि 2AB कमान कितना था minus 8 यहां से आप देख सकते हैं तो यह हमने यहां पर direct रख रहे है 2AB कमान minus 8 अब देखिए 17 minus 8 पलस माइनस माइनस हो जागा तो 17 minus 8 यानि कि 9 तो 9 का बर्मूल 3 होगा यानि कि A plus B का मान 3 हमने निकाल लिया तो A plus B के अस्थान पर हम 3 रखेंगे बटा A गुना B तो A B का मान देखें माइनस 4 है यानि कि इससे सजा करके लिख सकते है माइनस 3 बटा 4 तो माइनस 3 बटे 4 कौन सा उप्षनस है ये आपको ऑप्षनस नमबर D में दिया है माइनस 3 बटे 4 नेक्स्ट कुप्षनस देखें 78 कुप्षनस नमबर देखें 78 ये बहुत ही इंपोर्टेंट कुप्षनस है इस करणसे से हम अस्टार करते हैं ये पुछा गया है SSE CIGIL T.R. 2 2019, 18, 11, 12, 20 और ये ही कुप्षनस दुबारा पुछा गया है SSE CIGIL T.R. 1, 18, 8, 2021, 23 यानि कि CIGIL PRE का भी कुप्षनस है और CIGIL MINS 2019 का भी कुप्षनस है तो important कुप्षनस है तो देखें इसका solution X-1 बटा X बरबर रूट सत अतर है तो यहां पर XQ-1 बटा XQ क्या होता है K का Q और पलस 3 गुणा K यानि कि X-1 बटा X के साथ relation क्या होता है XQ-1 बटा XQ का और X पलस 1 बटा X बरबर अगर जो K रहता है तो XQ पलस 1 बटा XQ क्या होता है K का Q और माइनस 3 गुणा K जब X पलस X रहे तो XQ पलस 1 वटा XQ इस तरह से होता है यह आपको ध्यान रखना है अब देखिए यहां पर X माइनस 1 वटा X दिया है और पुछा है XQ पलस 1 वटा XQ मतलब यह दोनों का आपको mix करके किर्प्सन्स दिया है यहनि कि X माइनस 1 वटा X से हमें X पलस 1 वटा X लाना है उसके बाद यह आपका आजाएगा तो यह भी आपको बताना होगा हमें कि X माइनस 1 वटा X बरबर अगर जो K रहता है तो X पलस 1 वटा X क्या होगा यह होगा K का अस्क्वाइर और पलस 4 और यह भी आपको ध्यान रखना है कभी कभी यह भी कामाएगा एकस पलस 1 वटा X बरबर के रहे तो X माइनस 1 वटा X क्या होगा रूट अंडर क का अस्कवाइर माइनस 4 तो यहाँ पर इसका हम सबसे पहले यूज़ करेगे X माइनस एक वटा X बरबर कितना दिया है आपके प्रस्में रूट सतरतर, यहाँ X माइनस एक वाट एक्स बरबर हम के लिखते हैं तो फॉर्मूला क्या होगा, X पलस एक वाट एक्स का यह फॉर्मूला हो जाएगा, रूट अंडर K का अस्क्वाइर और पलस फोर यहाँ पर देखें, K का स्थाम पर रूट सतरतर है तो लिख देते हैं, X माइनस एक वाटा X बरबर रूट सतरतर तो X पलस एक वाटा X क्या होगा? रूट अंडर, रूट सतरतर का अस्क्वाइर और पलस 4 होगा यहाँ फॉर्मूला से देख सकते है, रूट अंडर KS पर पलस 4 होता है तो के कामान कितना है रूट सततर यहां हमने रूट सततर रखा तो आप जाते हैं कि रूट सततर का स्क्वार करेंगे यानि कि ये अस्क्वार है जो अस्क्वार रूट से कैजिल हो जाता है यानि रूट सततर का स्क्वार सततर ही होगा तो यहां पर हम लिखेंगे रूट अंड देते हैं पलस नो भी और माइनस नो भी हलाकि पलस नो लेकर हमेशा बनाया जाता है लेकिन जब options में माइनस बला भी दिया रहे हैं तो माइनस को भी आपको चेक करना होगा तो यहां पर दोनों नो लेगे एक बार माइनस नो लेगे दोनों से आपका जो भी options मेच करेगा हो जाएगा आपका एंसल तो देखिए formula का निसार यहां पर x plus 1 वटा x वटा बरबर अगर जो k रहता है तो x q पलस 1 वटा x q k का q माइनस 3 क्यों होता है तो देखिए x पलस 1 वटा x वटा यहां पर कितना हम नो लेते हैं तो x q plus 1 वटा x q क्यों होगा क्योंकि यही तो आपसे पुछा है formula का निसार होता है q Q-3 के तो यहां पर K कामान पलस नौ लिए हैं तो 9 का Q होगा और माइनस 3 गुना 9 होगा तो 9 का Q सभी लोग जागते हैं 739 होता है फिर माइनस 9 तिया 27 27 में से हम 27 घटा गए तो कितना होगा 702 यह आपका पलस में हुआ लेकिन पलस में आपका 702 ऐप्सण्स में नहीं है तो आप्की बार क्या करेंगी x प्लस 1 गटा x का मान माइनस 9 लेकर देखेंगे यह जिनक्य क्या होगा तो तो पलस एक बटा x गुना माइनस 9 का Q कितना होगा माइनस 729 और माइनस गुना माइनस तो पलस 237 यानि कि माइनस 729 पलस 27 तो माइनस में 702 होगा यह आपका options नंबर B में दिया है तो यह आपको ध्यान रखना होगा कि कौन सा options आपका पलस में है या माइनस में है तो यहां पर minus में भी आपका था options number B में यानि कि minus 702 था तो यहां पर x plus 1 बटा x का मान हमने कितना लिया देखिए x plus 1 बटा x का मान हमने minus 9 लिया तो आपका answer मैच कर गया अगर जो हम यहां पर x plus 1 बटा x का मान ये plus 9 लेते हैं तो plus ये 702 आता है तो यह आपको options में है ही नहीं तो हम minus 9 जब लिएं तो आपका answer आ गया तो दोनों आपको लेकर check करना होगा according to options इसके बाद देखिए next किप्संस 79 किप्संस नमबर देखिए 79 SSC CGL P1 1882 से shift ठड़ में पुछा था यदि A plus B plus C विरवर 0 है तो B plus C का whole square बटे B C plus C plus A का whole square बटे C A plus A plus B का whole square बटे A B का मान ग्याद करें तो ऐसे प्रस्ट को आपको value putting method से बनाना चाहिए हलाकि आप basic से भी बना सकते हैं लेकि थोड़ा उसमें time ज़्यादा लगेगा तो value putting method यूज किजिए यहाँ पर A, B और C का आपको ऐसा मान लेना है कि यह इसका योखफल करें तो जिरू आ जाए तो देखिए A का मान हम अगर जो 1 लेते हैं B का मान भी आप मान लिजे की 1 ही लेते हैं तो C का मान हमें minus 2 लेना होगा क्योंकि 1 plus 1 2 और minus 2 तो जिरू हो जाएगा अब देखिए यहाँ पर B plus C है यानि कि 1 और plus minus 2 तो 1 minus 2 यानि कि minus 1 तो यहाँ पर minus 1 का आपको स्क्वार करना है बटे B C यानि कि 1 गुना minus 2 तो क्या होगा minus 2 और plus C plus 1 तो यहाँ देखिए minus 2 plus 1 तो minus 1 हुआ यानि कि माइनस एक का स्क्वार बटे C1 यानि कि माइनस दो गुना एक तो माइनस दो होगा पलस यहां देखें एक पलस भी है तो एक पलस एक यानि कि दो तो दो का यहां पर स्क्वार करना होगा बटे ए भी यानि कि एक गुना एक तो कितना होगा? एक होगा, अब यहाँ पर माइनस एक का स्क्वार तो एक होगा बटा माइनस दो, फिर पलस माइनस एक का स्क्वार तो एक होगा बटे माइनस दो, और पलस दो का स्क्वार यानिकि चार या चार बटा एक भी लिख सकते हैं, अब देखिए, यहाँ पर माइन जाधा जोड कर एक होता है तो इसे हम डाइरेक्ट लिख सकते हैं माइनस एक हो गया और यह आपका पलस चार तो चार माइनस एक यह निकी तीन आपका होना चाहिए इंसर तो आपसंस नंबर आपका सी में दिया है तीन नेक्स क्युशनस देखते हैं क्युशनस नंबर असी क्युशनस नंबर देखिए असी आपका पुछा है तो जो पुछा है उसे सोल्व करते हैं a plus b को whole square होता है a square plus b square plus 2ab आप आगे लिखा है minus ab यानि कि इसे solve करेंगे तो a square plus b square 2ab minus 1ab तो कितना होगा plus 1ab यानि कि plus ab हम लिख सकते हैं यतना कमान आपसे पूछा है अब formula आप जानते है aq minus bq का क्या formula होता है तो aq minus b q बरबर होता है a minus b into a square plus b square plus ab सभी लोग यह जाते होगे तो aq minus b q का मान दिया है कितना 2,3,4,9 बराबर a minus b का मान दिया है 9 फिर गुना a square plus b square plus ab का मान आपसे पूछा है यह क्या होगा तो 9 से cancel करेंगे तो देखिए 9,2,18,23 में से 18 घटा बेंगे तो 5 फिर पाच और चार यानि कि नौ च्छके चोवन उसके बाद नौ यह कम नौ एक्स greater than 1 है यानि एक्स का मान एक से बढ़ा है तो एक्स माइनस एक बटा एक्स का मान ग्याद करें तो हमने आपको फोर्मूला बताया है एक्स माइनस एक बटा एक्स बरबर होता है root under x plus एक बटा एक्स का whole square और minus 4 इस तरह से हम लिख सकते हैं क्योंकि यह तो आप जाते होंगे कि a plus b का whole square minus a minus b का whole square बरबर क्या होता है 4ab यही से यह फोर्मूला आता है इसे हम सजा करके लिख सकते हैं देखिए a plus b का whole square और plus 4ab इधर आएगा तो minus 4ab और यह आपका minus में है इधर जाएगा तो plus में हो जाएगा a minus b का whole square बरबर a plus b का whole square और minus 4ab अभी यह square उधर जाएगा तो root under में हो जाएगा यानि कि a minus b बरबर root under a plus b का whole square और minus 4ab इस तरह से लिख सकते हैं तो यहाँ पर a का मान x है और b का मान 1 बटा x है तो यहाँ पर जब इसे a का मान x रखेंगे b का मान 1 बटा x रखेंगे तो क्या होगा देखे x minus 1 बटा x बरबर क्या होगा root under x plus 1 बटा x का whole square और minus 4 into a का मान x और b का मान 1 बटा x तो यह x से x कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ पर minus 4 ही बचेगा तो direct आप लिख सकते हैं कि x plus 1 बटा x का whole square और minus 4 इसका हमने आपको प्रूफ करके बता दिया तो किस प्रकार से यह आया था जो clear हो गया आपसे यहाँ पर अगर जो यह पूछे तो direct आप formula group में लिख सकते हैं अब देखिए इसका यूज करेंगे तो x minus 1 बटा x बरबर क्या होगा रूट अंडर x plus 1 बटा x का मांद दिया है 17 बटा 4 तो यहाँ पर 17 बटा 4 लिखेंगे इसका whole square और minus 4 यह 4 को 4 बटा एक भी आप लिख सकते हैं अब देखिए रूट अंडर 17 का square कितना होगा 289 और 4 का square 16 यानि कि 289 बटे 16 और minus 4 बटा 1 है एक को हम 16 बना सकते हैं एक में 16 से गुना करेंगे तो तो 4 में 16 से गुना करना होगा यानि कि 16 और 64 बटे 16 होगया यह तो जब हर समान रहता है तो direct हम LCM लेंगे यानि कि 16 और 16 का LCM 16 होगा तो यह 289 में से आपको घटाना है 16 और 64 तो यहां पर हम घटा देते हैं नेक्सर जब देखिए यहां लिखते हैं 289 में से चवसर घटावेंगे 9 में से चार जाएगा 5 होगा फिर यहां पर 8 में से 6 जाएगा तो 2 होगा और यह 2 यानि कि 225 बटे 16 तो 225 का बर्गमूल जाते हैं 15 होता है बटा और 16 का बर्गमूल चार होगा तो 15 बटा चार इसे आप लिख सकते हैं चरतिया 12 फिर 3 से सबचेगा तो 3 पुर्णां यानि कि 3 बटे 4 इसे इस तरह से पुर्णां के फोर में लिख सकते हैं तो यह है जो 1 से बड़ा है यहां देखिए लिखा है पुर्णां के बटा चार तो किलिए लिए एक्स हमेशा एक से बड़ा ही होगा तो यह आप से पुछा था तो इसका मान कितना हो गया 3 पुर्णां 3 बटा 4 या चरतिया 12 फिर 15 बटा 4 भी लिख सकते हैं जो options में आप कर रहे तो यहां पर आपका options में देखेंगे तो क्या दिया है देखते हैं किवसंस नमबर है कितना 81 तो 81 का दिया है 15 बटा 4 options नमबर D में है तो D number options इस प्रस्ट का correct answer हो जाएगा यहां लिखते हैं यह आपका 15 बटा 4 है जो options नमबर D में दिया है नेक्स किवसंस देखिए 82 नमबर किवसंस नमबर देखिए 82 SSE CDL tier 1 138 2021 सिथर्ड में पुछा था यदि X प्रस्ट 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 एक बटा X प्रस्ट प्रस्ट बरबर 727 है X greater than 1 है X का मान X से बड़ा है तो X minus 1 बटा X का मान आपको बताना है क्या होगा तो देखिए इसका solution सबसे पहले यहाँ पर बराबर के दोनों को आप हम दो जोडेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा X प्रस्ट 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 एक प्रस्ट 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 दो और इधर 27 प्रस्ट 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 प्र है यानि 577 लेंगे अब ढखें फिर बराबर के दोनों तफ दो जोड़ने तो सब्सक्वारेज़ने स्ब्सक्राइब किसी का पूरा-पूरी नहीं होता है यहां पर हम पलश डो नहीं कर कि नेक्स्ट यह भला हम कैंस्ल कर रहे हैं दोनों तरफ हम दो दो ले करते यानि कि दोनों तरफ दो जोडने पर ये आपका perfect square नहीं हो रहा है, इसलिए हम दोनों तरफ दो घटाएंगे, यानि कि x square पलस एक बटा x square यहाँ पर minus 2 करते हैं, तो इधर भी आपको minus 2 करना होगा, तो 77-2 ये आपका 25 हो जाता है, 25 perfect square है 5 का, यानि कि अब यहाँ पर हो गया x minus 1 वटा x का ये whole square और ये आपका 25 के बराबर होगा, square उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, रूट अंडर में, यानि कि x minus 1 वटा x बराबर, पलस माइनस, रूट अंडर 25, यानि कि पलस माइनस 5, 25 का बरगमुल 5 होता है इस करन से, तो x minus 1 वटा x का मान क्या हो गया, पलस 5 और minus 5 वी, लेकिन अब देखिए किर्शंस, किर्शंस भी बोला है, x greater than 1 है, यानि कि x कमान होगा, जो x से बड़ा होगा, यहां देखिए कि लगली लिखा, तो negative अलब हलू आपको नहीं लेना है, यानि कि minus 5 आपको नहीं लेना है, तो ये पलस 5 आपका answer होना चाहिए, तो क किर्शंस नमबर देखिए, 83, SSECJL tier 1, 168, 2021 में पूछा था, यदि AQ पलस BQ बरबर 405 है, A पलस B बरबर 9 है, तो AB कमान आपको बताना है क्या होगा, तो फर्मूला आप जानते हैं, A पलस B का whole Q का क्या फर्मूला होता है, AQ पलस BQ पलस 3AB इंटू A पलस B, तो यहां पर देखिए, A पलस B का मान दिया है 9, तो यहां पर हम लिखेंगे 9 का Q, बराबर, AQ पलस BQ का मान दिया है 405, पलस 3AB यह इसी परकार से रहेगा, और A पलस B का मान दिया है 9, अब इसे स्वल्म करेंगे, तो 9 का Q कितना होता है, 729 बराबर, 405 पलस 29 पलस 27AB हो जाएगा, अब यहां पर यह पलस में आपका 405 है, इस तरह फाएगा तो माइनस में होगा, 729 माइनस 405, बराबर, 27AB इस तरह से हम लिखेंगे, अब यह घटार देते हैं, तो 9 में से 5 जाएगा, तो 4 होगा, फिर 2 में से 0 जाएगा, तो 2 होगा, 7 में से 4 जाएगा, तो 3 होगा, 324 बराबर 27 AB अब cancel होता है तो cancel करेंगे तो 27 एक हम 27 फिर 32 में से 27 घट आवेगे तो 5 बचेगा फिर 5 और 4 यानिकि 24 तो 27 दूनी 24 होता है यानिकि AB बरबर कितना हो गया 12 तो AB का मान 12 आपका हो जाएगा यह कौन सो options है किपसंस नमबर 83 का देखिए options नमबर A में दिया है 12 नेक्स्ट किपसंस देखते हैं किपसंस नमबर 84 किपसंस नमबर देखिए 84 SSC Cigler Tier 1 168 222 सिप्ट बन में पुछा था यदि 2X माइनस 3 बटे X बरबर 2 है तो 16 X के पावर 4 पलस 81 बटे X के पावर 4 का मान ग्याब करें तो देखिए सबसे पहले इसका स्क्वार करना होगा जो भी रिजल्ट आएगा फिर उसका भी स्क्वार करना होगा तो यह आपका आजाएगा यानि कि 2X माइनस 3 बटे X का होल स्क्वार तो इधार आपका 2 का स्क्वार हो जाएगा A-B का होला square में इसे break करेंगे तो A square plus B square minus 2 ये भी होता है तो A square यानि कि 2X का square 4X square हो जाएगा plus B square यानि कि 3 बटा X square तो 9 बटा X square होगा फिर minus 2 ये भी minus 2 गुना 2X और गुना 3 बटा X होगा बराबर 2 का square 4 ये X से X आप cancel कर सकते हैं तो 4x² पलस 9 गटा x² और ये दो दूनी चरती है 12, माइनस में आपका 12 है, बराबर 4, माइनस 12 उधर जाएगा तो पलस 12 हो जाएगा, यनि कि 4x² पलस 9 गटे x² बराबर, ये 4 है, और माइनस 12 उधर गया, तो पलस 12 हो गया, 12 पलस 4 तो 16 हो गया, एक बार फिर से दोनों तरफ आ कि आगे इधर कर देते हैं, यनि कि 4x² पलस 9 गटा x² है, ये किसके बराबर है, तो ये आपका 16 के बराबर है, दोनों तरफ हम क्या कर रहे है, अस्कॉार कर रहे हैं, अस्कॉारिंग बॉत साइड़्स, तो देखिए क्या होता है, a पलस b का होल स्कॉार आपको करना होगा, a 9 बटा 1 स्क्वार का स्क्वार करेंगी तो 9 का स्क्वार 81 बटे 1 स्क्वार का स्क्वार यानिकि X के पावर 4 उसके बाद पलस 2 ये भी होता है यानिकि 2 गुना A का मान है 4 X स्क्वार गुना B का मान है 9 बटे 1 स्क्वार ये किसके बराबर होगा तो 16 का sqoar यानिके 256 के बराबर होगा अब देखिए ये X sqoar से X sqoar को कैसल करेंगे तो 16 x पे 4 पलस 81 बटे x पे 4 और ये 4, 2 2、 8, 22 होगा तो plus 72 बराबर 256 16 x पे 4 पलस 81 बराबर ये आपका 256 है और पलस 72 उएगा, तो makers 32, 256 में से 72 घटाबेंगे, तो 6 में से 2 जाँगा 4 होगा, यहां पर 15 में से 7 जाँगा, तो 8 होगा और यह 1 हो गया, यहनी कि 184 कौन सूंप्स beguns है, क्विप्स compartir number 34, तो देखिए, options nummer A में दिया है आपका 184, इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्युप्संस क्युप्संस नंबर पचासी क्युप्संस नंबर देखिए 85 SSC सेल पोस्ट फेज एट नौ युगारा दुहार बीस सिप्टू में ये क्युप्संस पुछा था यदि रूट एक्स प्लस एक वटा रूट एक्स ब्रबार चार एक्स ब्रबर अगर जो के रहता है तो दोनों तरफ स्क्वार करेंगे तो हो जाएगा एक्स प्लस एक्वटा एक्स ब्रबर के का स्क्वार माइनस दू यह आपको ध्यान रखना है तो देखिए यहां पर एक्स प्लस एक्वटा एक्स करेंगे तो क्या होगा चार का स्क्व अगर जो मान लेती हैं यह आपका L के बराबर है तो फिर इसका स्क्वार करेंगे तो क्या होगा एक स्क्वार पलस एक बटा एक स्क्वार बराबर होगा L का स्क्वार और माइनस दो यानि कि यहां पर इसका square करेंगे तो एक स्क्वार पलस एक बटा एक स्क्वार होगा 14 का square माइनस 2 यानि कि 196 माइनस 2 तो 194 यह कौन सो options है? 85 का options नमबर आपका B में दिया है 194 next questions देखें questions नमबर 86 questions नमबर देखें 86 SSE sell post page 8 9122 में यह questions पुछा था यदि XQ पलस 2Q बरबर 185 है X पलस 2 बरबर 7 है तो X पे पावर 4 पलस Y पे पावर 4 का मान ग्याद करें यह जी क्यूब संसर तो सबसे पहले देखें यहां पर X पलस 2 बरबर 7 दिया है तो इसका क्या करेंगे हम Q करेंगे तो X पलस 2 बरबर सबसे पहले लिखते हैं 7 दोनों तरफ Q करेंगे तो क्या हो जाएगा X पलस Y का Q और इधर 7 का Q तो क्या होता है फर्मूला X Q पलस Y Q पलस 3X Y इंटू X पलस Y ये 7 का Q के बराबर होगा 7 का Q होता है 343 X Q पलस Y Q का मान है 175 पलस 3X Y और इहां पर X पलस Y का मान है कितना 7 तो गुना 7 लिखेंगे ये आपका 343 के बराबर है अब देखिए ये सत्य 21X Y हो जाएगा 21X Y किसके बराबर होगा तो ये 343 और पलस में 155 है उधर जाएगा तो माइनस में 155 होगा तो घटा जते हैं 13 में से 5 जाएगा आठ और इहां पर 3 हो गया 13 में से 7 जाएगा तो 6 होगा फिर इहां पर 2 हो गया दो में से 1 जाएगा तो 1 होगा और 21 से कैंसिल करेंगे 218 168 तो X Y का मान कितना हो गया 8 अब देखिए X पर 4 पर पर 4 का मान आपसे पुछा है तो देखिए ये जो है X पर पर Y बरवर 7 इसका सबसे पहले अस्क्वार करेंगे अग तो X पलस Y का whole square करेंगे तो क्या होगा X अस्क्वार पर Y अस्क्वार पर 2X Y होगा तो देखिए यहां पर एकस स्क्वार पलस बाई स्क्वार बरबर आपको सबसे पहले निकाल लेना है जो भी आएगा तो एकस पलस बाई का मान साथ दिया है तो यहाँ पर साथ का स्क्वार लिखेंगे बरबर एकस स्क्वार पलस बाई स्क्वार पलस टू एकस बाई यानि कि दो गुना x by का मान कितना है 8 तो 2,3,16 यहां पर डारेक्ट आप लिख सकते थे यानि कि x square plus by square बरबर क्या हो जाएगा इधर आपका 7 का square उन्चास है और plus 8,2,16 इधर जाएगा तो minus 16 होगा उन्चास में से 16 घटावेंगे तो कितना होगा 9 में से 6 जाएगा तो 3 और 4 में से 17 जाएगा 3 यानिकि 33 खिर दोनों त्रफ ट्रफ square करेंगे यानिकि x square plus by square का whole square और इधर आपको क्या करना है यह 33 का square तो देखिए x square का square कितना होगा x पे power 4 plus by square का square by power 4 खिर पालस 2 x square by square होगा क्योंकि a plus b का whole square होता है a square plus b square plus 2 यह भी तो A² यानि X² का स्क्वार XP पावर 4 पलस B² यानि B² का स्क्वार तो BP पावर 4 पलस 2A यानि कि पलस 2 गुना X² गुना B² बराबर 33 का स्क्वार 189 सभी लोग को आता होगा 33 का स्क्वार 189 होता है 33 का स्क्वार 931 का स्क्वार 971 32 का स्क्वार 1024 33 का स्क्वार 189 आप निकाल भी सकते हैं 33 गुना 33 करेंगे तो 1098 आजाएगा अब देखिए X पे पावर 4 पलस Y पे पावर 4 पलस 2 X स्कौर बाई स्कौर यानि कि 2 गुना X स्कौर बाई स्कौर है तो X बाई का मान 8 है तो दोनों तरफ है स्कौर कर देंगे तो क्या होगा यहां पर आप देखेंगे 8 का स्कौर 64 यानि कि X बाई का स्कौर यानि कि X का स्कौर और बाई का स्कौर सकते हैं तो यहां देखिए एक स्क्वार बाइए स्क्वार बरवर हो जागा दो गुना चौसक यह निकी 128 तो यहां पर हमें 128 डारेक्ट लिख देते हैं अब देखिए यह आपका 1089 के बराबर होगा तो एकस पर पावर 4 पलस बाइप पर चार बरवर लिखेंगे 1089 और यह पलस 108 उधर जाएगा तो माइनस 108 भटाएगे 9 में से आप जाएगा एक फिर 8 में से 2 जाएगा तो 6 होगा और फिर 10 में से 1 जाएगा तो 9 होगा 951 कौन सौप्सर्स है किवस्स नमर देखिए 86 ओप्सर्स नमबर आपका सी मेरा दिया गए से 9 से जिल मेंस का तो इसे हम अश्टार कर रहें ध्यान से बेखिए इसका सोलूशन सबसे पहले आप से पुछा है एकस पीपावर 4 माइनस 27 बटे एकस स्कुर बटे एकस स्कुर माइनस 3 एकस माइनस 3 है तो देखिए अगर जो हम ऊपर में एकस कॉमन लेंगे तो क्या हो जाएगा यहां पर एकस क्यू हो जाएगा और माइनस यह हो जाएगा 27 बटे एकस क्यू और बटे नीचे में एकस सामगा जो कॉमन लेंगे तो क्या होगा X-3 और-3 बटा X इस तरह से हम इसे लिख सकते हैं और उसके बाद यहां पर यह X से X हम टैंसल कर देते हैं तो देखिए next क्या हो जाएगा यहां लिख रहे हैं यह आपका XQ और-27 बटे XQ और यह देखिए सजाकर के लिखेंगे तो X-3 बटा X पहले हम लिख देते हैं और उसके बाद लिखेंगे यह minus 3 तो इतना का भेलू आपको बताना है यह क्या होगा जो तो देखिए यह X-3 बटा X बरबर 6 दिया है तो इसके स्थान पर हम लिख सकते हैं 6 लिख सकते हैं तो लिख देते हैं यहां पर 6 लिख देते हैं तो क्या हो जाएगा देखिए उपर में हमें इसका मान्तो कल्कुलेट करकर लिखता है और नीचे में इसका अस्थान पर हमें 6 लिखा और यह माइनस 3 यह देखिए आपको निकालना होगा तो दोनों तरफ हम क्यूब करेंगे तो यह बला आ जाएगा तो उतना हम करते हैं यानिकि x-3 बटा x बरवर 6 दिया है तो दोनों तरफ आपको क्या करना होगा क्यूब करना होगा तो Q करेंगे तो क्या होगा Q यहांपर करते हैं तो x-3 बटा x का Q और यह आपका 6 का Q इस तरह से हो जाएगा आप देखिए A-B का whole Q का फर्मूला होता है क्या होता है तो AQ-BQ-3A-B इसका यूज करेंगे तो AQ यानि कि X का Q तो XQ-BQ 3 बटा X का Q क्या होगा 3 का Q 27 X का Q XQ होता है यानि कि 27 बटे XQ फिर –3A-B इसका डिटेल भी आपको इसका डिटेल भी आपको यहां पर रंक में हम बता देंगे अगर जो कि नहीं को डॉट होग होगे इसे सोल्व कर दिजिए यह क्या हो गया 216 पलस 6 तिया ठारा तिया कितना होगा 24 या 3 तिया नौच्छा के 24 तो अब 216 में 24 जोड़ेंगे 24 और 6 7 और 10 270 यानि कि 270 हो जागा यह तो इसका मानिह पर हम 270 लिख देते है 270 बटे 6 माइनस 3 तो 3 270 बटा 3 यानि कि 90 स्तिया 270 होता है तो 90 आना चाहिए क्यूशनस नंबर 27 का देखिए ओप्शनस नंबर A में दिया है 90 तो ओप्शनस नंबर A इस प्रसंट का करेक्ट एंसर है और इसका हम डिटेल यहां बता देते है यह किस प्रकास होता है जो फॉर्मूला को आना चाहिए A माइनस B का होल Q का क्या होता है A Q माइनस B Q और माइनस 3 A B इन्टू A माइनस B तो देखिए X का Q यहां पर लिख देते हैं कि क्योशने X का Q फिर माइनस B Q है तो 3 बटा X का Q उसके बाद माइनस 3 A B यहां पर X माइनस 3 बटा X लिखेंगे इस तरह से तो यही इसे ही हमने माइनस है बराबर के लेफ हंड साइड तो राइफ हंड साइड में गया तो यह आपका पलस हो गया यह माइनस में है तो यह आपका पलस में हो गया इस तरह से और यह सारा बराबर किस तरफ हमने इस तरह से लिखा X-3 बटा X का मान कितना है तो देखिए यह आपका 6 है तो यहाँ पर हमने 6 रखा है इस तरह से आप देख सकते हैं इसके बाद देखिए कुप्सन्स नमबर 88 कुप्सन्स नमबर देखिए 88 SSE CIGIL tier 2 13.9.2019 CIGIL में S का कुप्सन्स है इस कारां से इसे हमने अश्टार किया है ये आपको दिया है तो ये आपसे पुछा है यादि कि Root X पलस एक वाटा Root X का मान आपको बताना है इससे पहले आपको X पलस एक वाटा X का मान निकालना होगा तभी आपका ये result आएगा तो सबसे पहले ये जो दिया है इससे आपको x पलस 1 वट एक्स निकालना होगा तो यहां पर इसे solve करते हैं देखिए 3 गुना एक्स स्क्वार तो 3 x स्क्वार होगा फिर पलस 3 गुना एक तो 3 और ये माइनस 7 x है फिर बराबर ये 6 गुना 3 x तो 68 x हो जाएगा यानि कि 6 को 6 वट एक लिख लिजिए और 3 गुना कर दिजिए अब देखिए 3 x स्क्वार पलस 3 और ये माइनस 7 x पलस 18 x इधर एगा तो माइनस 18 x होगा बराबर 0 यानि कि 3 x स्क्वार पलस 3 और माइनस 7 x माइनस 18 x 18 x 25 होता है तो माइनस में 25 x हो जागा इतना बराबर 0 कि उप्संस में है x पलस 1 वट एक्स कमान पहले निकाल दा है उसके बाद ही निकलेगा रूट x पलस 1 वट रूट x कमान तो यहां से आपको x पलस 1 वट एक्स कल्कुलेट करना है तो 3 x आपको कमन लेना होगा सबसे पहले तो 3 x कमन लेंगे तो यहाँ पर x बजएका सिर्फ और पलस यह तो 3 कमन हो गया तो यहां पर 1 वट एक्स आपको लिखना है तो 3 x गुणा 1 वट एक्स करेंगे x x कैंसल हो जाएगा 3 गुणा 1 तो 3 हो गया फिर minus है तो minus अब देखिए x गुना 25 है तो x तो already common हो गया तो यहाँ पर सबसे पहले 25 यह रहा गया और बटा हम 3 कर देते हैं तो यह 3 से 3 कैंसल हो जागा 25 गुना x करेंगे तो 25 से x हो जागा इतना बराबर 0 अब ध्यां से देखिए यह 3 x गुना इतना है बराबर 0 3 x गुना में है उस तरफ जागा तो 0 बटा 3 x हो लेगा यह x पलस एक बटा x माइनस 25 बटे 3 बराबर क्या होगा इधर आपका 0 है और यह गुना में है 3 x इस तरफ हैगा तो बटा में होगा यानिकि 0 बटा something 0 होता है तरफ करते हैं तो पलस 25 बटा 3 हो जागा 0 पलस 25 बटा 3 यानिकि x पलस एक बटा x का मान हो गया 0 पलस 25 बटे 3 तो 25 बटा 3 के बराबर हम इसे लिख सकते हैं अब देखिए दोनों तरफ क्या करेंगे दो जोड़ेंगे यहां पर हम आगे करते हैं देखिए पहले यह लिखते ये प्लस ये एक्स का मान कितना है तो यह आपका है 25 बटे 3 है दोनों तरफ हम दो जोड़ रहें तो दोनों तरफ दो जोड़ेंगे तो यह हो गया रूट एक्स पलस एक बटा रूट एक्स का होला स्क्वाइर इधर दो जोड़ देते हैं तो तीन दो निच्छे 25 और 6 31 हो गया तो 31 बटा 3 हम लिख सकते हैं स्क्वाइर उधर जाएगा तो रूट अंडर हो जाएगा यानि कि रूट एक्स पलस एक बटा रूट एक्स बराबर पलस माइनस रूट अंडर 31 बटे 3 ये कौन सा उप्सेन्स है देखिए कि उटस नंबर है 88 तो 만약 का उप्सेन्स नंबर देखिए बी में दिया है यानि पलस बाला भंधल उसक्त तिया है एंसर में यह भी क्यूप्शन से, इसका रणसे से हम अस्टार करते हैं, इंपॉर्टन क्यूप्शन से, लेकिन यह इजी है, तो देखे, x plus य वरवर तीन दिया है, तो x q plus y q plus 9 x y का मान आप से पुछाए क्या होगा, तो सबसे पहले इसका हमें Q करना होगा, यानि कि x plus y का whole q और इधार आपको 3 का q करना है तो देखिए यह formula इसका लिखेंगे x q पलस by q पलस 3 x by into x पलस by और यह आपका 3 का q हो जाएगा 27 इधार लिखते है x q पलस by q पलस 3 x by into x पलस by का मान 3 है तो यहाँ पर 3 रखेंगे बराबर 27 अब देखिए x q पलस by q q पलस 3 x 9 x by बराबर 27 यही तो आपसे पुछा था तो इसका मान कितना हो गया 27 कौन सो ओप्शन्स है 89 का देखिए ओप्शन्स नमबर आपका c में दिया है 27 नेक्स्ट क्यूप्शन्स देखते हैं क्यूप्शन्स नमबर देखिए 90 SSE CIDIAL tier 2 20 परवरी 2018 CIDIAL में इसका क्यूप्शन्स है इस करांसी क्यूप्शन्स को भी हमने अस्टार किया है क्यूप्शन्स में यह लिखा है a प्प्पावर 4 पलस एक बरबर a स्क्वार बटे b स्क्वार इंटू फुर भी A square माइनस B पे पावर 4 माइनस 1 है तो A पे पावर 4 पलस B पे पावर 4 का मान ग्याब करें तो देखिए इसका solution सबसे पहले A पे पावर 4 पलस 1 से हम A square common ले लेते हैं तो यहाँ पर A square होगा और पलस यहाँ पर क्या हो जाएगा एक बटा A square बराबर यह आपका A square और गुना लिखेंगे एक बटा B square इसे हम लिख सकते हैं A square बटा B square को इस तरह से हम लिख सकते हैं और यहाँ देखिए यह bracket में है 4B square माइनस B पे पावर 4 और माइनस 1 अब देखिए सबसे पहले यहाँ पर यह A square बराबर के दोनों तरह है तो कैंसल कर सकते हैं तो left hand side में आपका है A square पलस एक बटा A square right hand side में देखिए एक बटा B square से bracket में है जो भी लिखा हुआ यह सभी में गुना होगा तो एक बटा B square गुना 4B square तो B square से B square कैंसल होगा तो सिर्फ 4 बचेगा उसके बाद माइनस एक बटा B square गुना क्या होगा BP power 4 तो BP power 4 मतलब B square गुना B square है तो एक B square कैंसल हो जागा तो एक B square बचेगा या देकि B square सिर्फ बचेगा फिर minus 1 बटा B square गुना 1 तो 1 बटा B square ही होगा अब देखिए बराबर के सारे को हम एक तरफ कर देदें left hand side में right hand side में हम 0 कर लेंगे A square plus 1 बटा A square और ये देखिए minus B square इधर आएगा तो क्या हो जाएगा plus B square उसके बाद minus 1 बटा B square इधर आएगा तो plus 1 बटा B square और ये plus 4 इधर आएगा तो minus 4 हो जाएगा इतना बराबर 0 अब देखिए इसको सजा करके हम लिख रहे हैं A square plus 1 बटा A square minus 4 है तो minus 4 को हम लिख सकते हैं minus 2 minus 2 यानि कि यहाँ पर हम लिख रहे है minus 2 और ये plus आपका B square और plus 1 बटा B square और यहाँ लिख देते हैं minus 2 बराबर 0 तो minus 2 minus 2 minus 4 हो गया अब देखिए ये आपका एक फोर्मूला हो गया क्या तो A minus 1 बटा A का whole square हो गया और plus ये भी एक फोर्मूला हो गया क्या हो गया तो b-1 बटा b का whole square और इतना बरबर 0 तो यहाँ पर इतना बरबर 0 होगा bracket में जो अंदर है इतना बरबर 0 और यहाँ पर जो भी bracket के अंदर में है इतना बरबर 0 यानि कि a-1 बटा a बरबर 0 और यहाँ पर क्या होगा b-1 बटा b बरबर 0 इसे हम यहां लिखते हैं, ध्यान से देखिएगा, यानि कि a-1 बटा a बरबर 0, और b-1 बटा b बरबर 0, तो देखिए, इसे हम थोड़ा solve करेंगे, तो क्या होगा, a-a, यानि कि a square और minus 1 बटा a बरबर 0, a-0, तो फ्रीं आपका 0 हाजगा, यानि कि a square बरबर 0 बरबर 0 पर गान, तो a square का मान, एक होगया, तो a, बरबर ± रूट अडर 1, यानि कि a का मान, पर गान, इक होगा, आपसे पुछा है क्या, A पे पावर 4 प्लस B पे पावर 4, यहां पर लिख देते हैं, A पे पावर 4 प्लस B पे पावर 4 का मान आपसे पुछा है, तो A का मान या तो पलस बन या माइनस बन, तो पलस माइनस बन भी आप लिख सकते हैं, यहां हम लिख देते हैं, इस पे पावर 4 प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप् यानिकी 2, यह कौनसो ओप्संस नंबर आपका A में दिया है 2, तो ओप्संस नंबर A इस प्रस्ण का correct answer है, next क्यूप्संस देखें, क्यूप्संस नंबर 91, क्यूप्संस नंबर देखें 91, इसे सेल पोस्ट फेज एक नौई गारा दुहारवी शिपटू में ये प्रेशन पुछा था अगर X बरबर तीन पलस रूट आठ है तो XQ पलस एक वटटा XQ का मान बताए तो XQ पलस एक वटटा XQ कम निकालते हैं जब X पलस एक वटटा X बरबर दिया रहे यानी कि x plus 1 वटा एक्स ब्रबर k रहता है तो x q plus 1 वटा x q का मान क्या होता है k का q और माइनस 3 गुणा k यानी कि x plus 1 वटा x का मान सबसे पहले आपको निकालना होगा तो देखिए x ब्रबर दिया है 3 प्लस रूट 8 तो 1 वटा x निकालेगे तो एक बटा 3 प्लस रूट 8 होगा फिर इसका परिमेकरन करेंगे उपर नीचे 3 माइनस रूट 8 से गुना करेंगे तो डारेक्ट हम लिख देते हैं एक गुना 3 माइनस रूट 8 तो 3 माइनस रूट 8 होगा और नीचे में आपक क्या हो जाएगा a square माइनस b square यह निकी a plus b into a minus b that means 3 plus रूट 8 into 3 माइनस रूट 8 तो 3 का स्कुर नौ माइनस रूट 8 का स्कुर आफ 9 माइनस 8 तो एक होगा तो एकना बटा एक आप लिखे या ना लिखे अब देखिए दोनों को क्या करते हैं जोड देते हैं तो x plus 1 बटा x और इधर जोड़े में तो क्या हो जाएगा, ये तो cancel हो जाएगा, तो 3 plus 3 ये लिएकि 6 हो गया, तो x plus 1 बटा x 6 है, तो x q plus 1 बटा x q क्या हो जाएगा, 6 का q और minus 3 गुना 6, तो 6 का q कितना होता है, 216, minus 6 ती 18, तो 216 में 18 गटावे में तो 178 होगा, ये कौन सौ options है 91 का देखिए options नमबर आपका d में दिया है 198 तो options नमबर दी इस प्रस्म का correct answer है next questions देखिए one way, questions नमबर देखिए one way, sse cdl tier 1 2018, 4 जून 2019, shift 2 and shift 3 में ये questions पुछा था important questions है, इस करण से इसे भी हमने अश्टार किया है, ये देखिए 27x q minus 343 by q बटे 3x minus 7y ब्रबर x square plus b by square plus 7c by x है तो whole a minus b plus 5c का मान बताईए तो सबसे पहले ये एक formula based descriptions है, ये आपको मालूम होना चाहिए किस formula पर दिया गया है तो देखिए यहां लिखते है, aq minus bq ब्रबर होता है, a minus b into a square plus a b plus b square ये आप इसे लिख सकते है, a square plus b square plus a b b, अब देखिए ये गुना में ये भी है तो इस तरह फाएगा तो बटा में हो जाएगा, यानि कि aq minus bq बटा a minus b बरबर हम लिखेंगे ये a square plus a b plus b square, या इसे ही अप लिख सकते है, a square plus b square plus a b b लिख सकते है इसे हमने सिर्फ सजा करके लिख दिया, तो यहीं format में ये equations दिया है यहाँ पर a के स्थान पर देखें कितना है, 3x और b के स्थान पर कितना है, तो 7y है यहाँ देखिए, a minus b तो यहाँ पर 3x minus 7y है, a का मान कितना है, तो 3x है और b का मान कितना है, तो 7y है, तो यहाँ पर है aq, तो 3x का q करेंगे, तो 77x q आ जाता है यहाँ पर है BQ तो देखिए 7Y का Q करेंगे तो 343YQ हो जाएगा अब देखिए यहाँ पर आपको यह जो लिखा गया है X square प्लस B by square प्लस 7C by X तो यह आपका A square प्लस B square प्लस AB का format है यानि कि यहाँ पर आपको A square लिखना है यानि कि 3X का square तो 39X square होगा प्लस B square यानि कि 7Y का square तो 749 और 2A square हो जागा फिर प्लस AB मतलब 3X गुना 7Y तो 3 सते 21XY या 2X लिख सकते हैं 21XY या 21X भी आप लिख सकते हैं तो यहाँ पर 2X है तो 21X लिखेंगे यहाँ हम लिख देते हैं 21X अब देखिए 21X को सजा करके हम लिख सकते हैं 7 गुना 3 गुना 2X इस तरह सभी लिख सकते हैं 21X को अब देखिए यहाँ पर compare करेंगे तो X square और यह है 9X square X square का coefficient A है यहाँ X square का coefficient 9 है तो A का मान कितना हो गया 9 यहाँ हमने लिखा A का मान हो गया 9 इसके बार देखिए B by A square 49 by A square तो by A square का coefficient भी है यहाँ by A square का coefficient 49 है तो B का मान कितना हो गया 9 next आगे देखिए यहाँ पर क्या लिखा है पलस 7C by X यहाँ है पलस 21 by X पलस 21 by X को हमने लिखा है सजा करके पलस 7 into 3 into by into X अब देखिए यहाँ 7 तो यहाँ भी 7 है यहाँ C तो C का स्थान पर 3 है बाई है तो बाई भी है एकस है तो एकस भी है तो फोर A यहनि कि 4 गुणा A तो A का मान है 9 तो 4 गुणा 9 माइनस B तो B का मान है 49 फिर पलस 5C तो 5 गुणा C का मान कितना है? 3 यहनि कि 9,4, 36, minus 49 और पलस 15 तो पलस 36, PLUS 5 का कितना होगा? PLUS 36, PLUS 15 पलस 51 होगा और यह minus 49 51, minus 49 यहनि कि पलस 2 यह कौन सो options है देखिए कुपसंस नमबर है 92 तो options नमबर देखिए D में दिया गया है आपका options D में दिया है 2 यानि कि 2 आपका correct answer है इसके बाद देखिए कुपसंस नमबर 93 कुपसंस नमबर देखिए 93 SSE CGL tier 1 2018 4 June 2019 सिफठट का कुपसंस है यदि A square plus B square plus 64 C square plus 16 C square plus 3 बरबर 2 into A plus B है तो फोर A पे पावर 7 plus B पे पावर 7 plus 8 C square का मान क्या होगा तो देखिए इसे solve करते हैं A square plus B square plus 64 C square plus 16 C और plus 3 है तो plus 3 को हम लिख सकते हैं plus 1 plus 1 plus 1 यह आपका plus 3 हो गया बरबर यह देखिए 2 into A plus B है तो 2 A plus 2 B इसे हम लिख सकते हैं अब right hand side हम 0 करेंगे और जो भी right hand side है इसे इस तरह लेकर आएंगे तो यह आपका 0 हो जाएगा यहनिकि A square और यह देखिए पलस 2 A है इधर आएगा तो minus 2 A होगा और यह पलस 1 हम यहाँ पर लिख देते हैं उसके बाद देखिए पलस B square और यह पलस 2 भी इधर आएगा तो minus 2 भी हो जाएगा उसके बाद यहाँ पर हम यह लिख देते हैं पलस 1 अब देखिए यह जो बचा पलस 64 C square और फिर पलस 16 C और यह आपका लिखाएगा यहाँ पर पलस 1 और बराबर 0 क्योंकि पलस 2 भी इस तरफ आ गया अब देखिए यहाँ पर यह आपका क्या है A-1 का whole square पलस यह आपका क्या है B-1 का whole square पलस यह आपका क्या है यह 8 C का square 400 C square है यह 1 का square एक है यानि कि 8 C plus 1 का यह आपका whole square है इतना बराबर 0 आप देखिए यहाँ पर से आपको जो भी bracket के अंदर में है उतना बराबर 0 करना है यहां भी आपको जो भी bracket में है इतना बरवर 0 करना है यहां जो भी bracket में है इतना बरवर आपको 0 करना है that means A-1 बरवर 0 यहां B-1 बरवर 0 यहां पर 8C पलस 1 बरवर 0 तो यहां से A का मान 1 हो गया यहां से B का मान 1 हो गया यहां 8C पलस 1 बरवर 0 हो तो xc बरबर मै Tipp to seeGA मान मायनस एक व た पह जाएक हमें लिखा अभी यहां पर चार गुना एक पे साथ है तो दो ट्वर साथ हम निकाल जाते हैं दो टपाफ साथ कितों होगा फिर फ़िव neu साथ कितना होगा यानिकि एक पे पावर साथ तो एक ही होगा और सीए स्क्वार्ड तो यहां पर देखिए स्क्वार्ड क्या हो जाएगा माइनस एक वटा आठ का आठ का स्क्वार्ड करना है तो माइनस एक का स्क्वार्ड एक आठ का स्क्वार्ड चाउसर अब यहां पर करदब एक है तो एक हमें लिखा फिर पलस बी पर साथ का महां धी एक है फिर पलस एठ सी अस्कौार यानि की आथ गुना सी अस्कौार का माल एक बटा चौटत है और अधियर चौशत कよね चर्हाय कर सकते हैं तो पर B में दिया है डाइरेक्ट ये आपको दिया गया है options नमबर B में पाच पुर्णा के क्वटार्ट next questions देखिए 94 Qs नमबर देखिए 94 SSC CJF tier 1 2018 का Qs है 4 June 2019 को 63 में पुछा गया था यदि x plus y बरबर 1 है x y into x by minus 2 बरबर 12 है तो x पे power 4 पे power 4 का मान क्या होगा Qs बहुत ही interesting है तो इसलिए हमने इसे start किया है देखिए सबसे पहले x plus y बरबर 1 है तो हम जब इसका square करेंगे तो x स square तो आएगा ही फिर x स square का square करेंगे तो x पे power 4 आजाएगा और आपसे पुछा है x पे power 4 पलस y पे power 4 का मन यानि पहले इसका square करेंगे फिर एक बार और square करेंगे तो आपका result आ जाएगा तो देखिए x पलस by बरबर 1 दिया है तो दोनों तरफ हमें क्या करना होगा square करना होगा तो x square plus by square plus 2x by बरबर 1 का square एख होगा अब देखिए x square plus by square बरबर लिखेंगे बराबर की इस तरफ तो आपका पहले से एक है और ये पलस 2x y उधर जाएगा तो माइनस 2x y हो जाएगा फिर से दोनों तरफ हम a square करते हैं यानि कि x a square पलस y a square का whole a square और इधर 1-2x y का whole a square तो a plus b का whole a square में break करेंगे a a square पलस b a square पलस 2 a b यानि कि x a square का square तो x पे power 4 पलस b a square का square तो b a square पलस 2 a b होता है यानि कि 2 into x square by a square हो जाएगा बराबर a minus b का whole a square में break करेंगे a square plus b a square minus 2 a b तो 1 का square एग फिर पलस 2x y का square करेंगे तो 4x square by a square होगा उसके बाद minus 2 a b minus 2 गुना 1 गुना 2x by तो दो दूनी 4xy हम डारेक्ट यहां लिख देते हैं अब देखिए x पे पावर 4 पलस y पे पावर 4 बराबर लिखते हैं यह पलस 2x2y2 उस्तरफ कर देगें यह देखिए आपका 1 है पलस 4x2y2 है और पलस 2x2y2 उढ़र जाएगा तो माइनस में हो जाएगा 2x2y2 यह आपका माइनस 4xy है यहां पर इसे solve करते हैं तो क्या हो जाएगा 1 पलस 4x2y2-2x2y2 तो पलस में आपका 2x2y2 बचेगा और यह आपका माइनस 4xy है अब यहां से भी आप देख सकते हैं कि दोनों में 2 common है और xy भी common है तो यहां पर लिखेंगे 1 plus 2xy और यहां xy बचेगा और minus यहां पर क्या बचेगा यहां पर से xy हमने common ले लिया है दो भी common ले लिया है तो एक दो यहां पर बचेगा इस तरह से हमें लिखेंगे अब देखिए यही आपके प्रस्ट में दिया है क्या दिया है xy into xy minus 2 बरबर 12 यहीं कि इतना कभलू आपको दिया है प्रस्ट में 12 यहीं कि 2 गुना 12 हम लिखेंगे तो एक पलस 2 गुना 12 यहीं कि एक पलस 24 तो कितना हो गया 25 यह कौन सो आपकेंस दिया है 94 का देखिए c नंबर आपकेंस में दिया है 25 नेक्स्ट किप्संस देखते है किप्संस नंबर 95 किप्संस नंबर देखिए 95 SSC Serial Tier 1 2018 का किप्संस है 4 जून 2019 को सिप्ठड में यह प्रस्ण पुछा था यदि A² प्लस B² प्लस C² बरबर 21 है A प्लस B प्लस C बरबर 7 है तो A B प्लस B C प्लस C यह का माल क्या होगा यह तो direct formula based किप्संस है A प्लस B प्लस C का whole square सभी लोग को आना चाहिए क्या होता है यह होता है A² प्लस B² प्लस C² उसके बाद प्लस 2 इंटू A B प्लस B C प्लस C अब देखिए A प्लस B प्लस C का मान दिया है 7 तो इहां पर होगा 7 का square बराबर A² प्लस B² प्लस C का मान देखिए कितना दिया है 21 प्लस 2 इंटू A B प्लस B C प्लस C का मान आपसे पुछा है मतलब इतना गुनाव हाट अब देखिए 7 का square 49 ये पलस C किस इधर आएगा तो क्या होगा minus C किस और इधर आपका 2 गुनाव हाट है 49 मान देखिए किस किस कितना होगा 9 में से 1 जाएगा 8 4 में से 2 जाएगा 2 यानिकी 28 बराबर 2 गुनाव हाट यानिकी 14 दूनी 28 that means 14 कौन सा option से देखिए किपसंस नमब 95 का options नमबर A में दिया है 14 तो options नमबर A इस प्रस्ट का correct answer है next किपसंस देखिए 96 किपसंस नमबर देखिए 96 पुछा गया है SSE CGL tier 1 2018 का किपसंस है 4 जून 2019 को shift 2 में पुछा गया था यदि 16x square plus 9y square plus 4z square बराबर 24 into x minus y plus z minus 61 है तो xy plus 2z का मान क्या होगा किपसंस इजी है लेकिन आपको पहले arrange करना होगा तो देखिए 16x square plus 9y square plus 4z square अब देखिए ये 24 से गुना करेंगे तो 24x हो जाएगा पलस में इधर आएगा तो minus आपका 24x होगा उसके बाद ये आपका minus में 24x होगा इधर आगा तो पलस में होगा 24x और ये आपका पलस 24z ह है इधर आएगा तो minus में हो जाएगा 24 जेल और minus 60 है इधर आएगा तो पलस 60 हो जाएगा और बराबर 0 हम लिखेंगे आप देखिए quadratic equation दुगात समीक्रें में आपको arrange करना होगा तो ये देखिए 16x square है पहले लिखते है 16x square ये आपका क्या है 4x का square है उसके बाद x बाला format यहां है देखिए ये आपका minus 24x है तो इसे हम लिखते है minus 24x अब देखिए 4x का ये आपका square है उसके बाद यहां हम लिख रहे हैं 4x का square फिर minus 2 into 4x यानि कि a square minus 2a और यहां पर आपको b लिखना है फिर plus b square होगा तो देखिए क्या आ यहां पर आपको 24x बनाना है तो चरदुनी 8x तो अल्रेडी है तो 8x में हम 3 से गुना करेंगे तो 24x ये आपका हो जाएगा मतलब यहां पर सिर्फ आपको 3 चाहिए यानि कि a square minus 2ab और plus b square मतलब यहां पर आपको क्या करना है 3 का square यानि कि ये आपका जो एकसथ है एकसथ में से हमने plus 9 यहां पर ले लिय लिखते हैं तो यह आपका 9 by a square है इसको लिख देते हैं डारेक्ट 3 by का square उसके बाद by बाला यहां है यानि कि 24 बाई है पलस में तो पलस 2ab का format बनेगा यानि कि पलस 2 गुना एक का मान तीन बाई और b का मान नहां हम क्या दे कि 24 बाई हो जाए तो 3 दूनी 6 बाई तो अल्र पलस 2a square का format हो गया यानि कि पलस 16 भी हमने यहां से ले लिया यानि कि 169 25 एक सथ में से हो गया है अब देखिए आगे पलस आगे लिखते हैं यह जेड़ वाले लिखेंगे तो क्या होगा फोर जेड़ को लिखेंगे 2z का square उसके बाद अब देखिए यहां पर माइनेस 24 जे जेड़ है तो 4 में हम 6 से गुना करेंगे तो यह 24 जेड़ हो गया माइनस में अब यहां पर पलस आपको 6 का square करना होगा क्यों 6 का square करना होगा हमें क्योंकि यहां देखिए a square minus 2a b और पलस b e square होता है इस करण से और इतना बराबर जिरू तो 6 का square 36 भी यहां पर हो गया तो 36 45 और 45 और 16 एकसट हो जाता है मतलब यहां से आप देख सकते हैं एकसट का यूज किस तरह से किया दिया है अब देखिए इसको हम सजाएंगे 4x square minus 2 into 4x into 3 पलस 3 का square है यानि कि a square minus 2ab plus b square तो a minus b का whole square यानि कि 4x minus 3 का whole square है तो यहां पर हमने लिखा 4x minus 3 का whole square पलस अब देखिए यहां पर यह तो हमने लिख दिया अब इसका देखिए तो 3y का square है पलस 2 गुना 3y गुना 4 plus 4 का square यानि कि a square plus 2ab plus b square a plus b का whole square है तो 3y plus 4 का whole square इसके बाद देखिए next तो यह जो लिखा गया है 2z का whole square फिर minus 2 into 2z into 6 और पलस 6 का square तो a square minus 2ab plus b square a minus b का whole square का है यानि कि 2z minus 6 का यह आपका whole square है इतना बराबर 0 अब bracket के जो अंदर है उसके बराबर 0 करेंगे यानि कि 4x minus 3 बराबर 0 यहां से 3y plus 4 बराबर 0 और यहां से 2z minus 6 बराबर 0 तो directly लिखेंगे 4x बराबर 3 हो जाएगा तो x का मान कितना होगा 3y 4 होगा उसी प्रकार से यहां पर 3y बराबर minus 4 तो y का मान होगा minus 4y 3 उसी प्रकार से यहां 2z बराबर 6 तो z बराबर कितना होगा तो इस तरह से हमें x by z का मान निकाल लिया अब किप्संस है x by plus 2z तो यहां से x by कर देते हैं x by मतलब 3 बटा 4 और गुना minus 4 बटे 3 तो यह 4 से 4 cancel हो जागा एक बड़ मे और यह 3 से 3 भी cancel हो जागा एक बड़ मे तो उपर minus है यारि कि minus 1 बटा 1 तो minus 1 होगी है x by का मान और 2z का मान चाहिए तो 2z यहांनि कि 2z बराबर कितना होगा ? 2z बराबर तो 6 हो रहा है जेट बरवर 3, तो दोने तरफ दो से गुना करेंगे, तो 2 जेट बरवर 6, अब देखिए किप्संस आपका है, X by plus 2 Z, तो X by का माल हमने निकाला, minus 1 plus 2 Z का माल है 6, तो 6 minus 1 यानिकी 5, ये कौन सौ आप्संस है, किप्संस नंबर देखिए 96, आप्संस नंबर C में दिया विया है पांच, नेक्स्ट किर्संस देखे, किर्संस नमबर 97, किर्संस नमबर 97, SACCJ tier 1 2018 का किर्संस है, 4 जुन 2019 को C2 में पुछा गया था, यदि X पलस Y पलस Z बरबर 19 है, X पलस Y पलस Z X बरबर 114 है, तो रूट अर एक्स Q पलस Y Q पलस Z Q माइनस 3 X Y Z का मान क्या होगा, तो देखे प फॉर्मूला, X Q पलस Y Q पलस Z Q माइनस 3 X Y Z बरबर X पलस Y पलस Z इन्टू, ब्रैकेट में लिखेंगे, X पलस Y पलस Z का ही, होल स्कुर, उसके बार, माइनस 3 गुना, X Y पलस Y Z पलस Z X, ये फॉर्मूला का यहां, यूज करेंगे, तो देखे, X पलस Y पलस Z का मान क्या है, 19, तो इहां पर 19 लिखेंगे, और फिर इसी का होल स्कुर, 19 का होल स्कुर, उसके बार, माइनस 3 गुना, X Y पलस Y Z पलस Z X का मान है, 114, तो 114 लिखेंगे, 3 गुना, 114, अब इसे स्वल्म करते हैं, तो 19 गुना, 19 का स्कुर, 371, माइनस, 142, अब इसे स्वल्म करते हैं, तो 19 ग से चार जाएगा तो एक होगा यानिकि 19 क्योंकि 3 में से 3 जाएगा तो जिरू हो जाएगा 301 में से 342 भटाने पर 19 हुआ यानिकि 19 गुना 19 आपका यह हो गया या आप 371 भी से लिख सकते हैं गुना करके अब तेखिया यहां पर आपसे इसका अस्क्वारूप उचा है पहले लिख देते हैं कि XQ पलस YQ पलस ZQ माइनस 3XYZ का मान कितना हमने निकाल लिया 301 आपसे इसका अस्क्वारूप उचा है यानिकि इसका बर्गमूल तो दोनों तरफ बर्गमूल करने पर देखिये क्या हो जाएगा यहां पर तो 371 का बर्गमूल कितना होता है 19 यानिकि 19 आपका कौम सॉप्सेंस है तो किप्सेंस नमबर है 97 आपसेंस नमबर C में दिया गया है 19 आपसेंस नमबर C इस प्रस्वारूप का करेक्टर नसर है नेक्स किप्सेंस देखिये 98 किप्सेंस नमर देखिये 98 बहुत ही इंपॉर्टन किप्सेंस है SSE CIGIL tier 1 2018 का क्यूर्जून 2019 को सिफ्ट बनवे पुछा गया था सिजल प्री 2018 का बहुत ही important questions है questions नमर यहां पर 98 यदि x plus y plus z बरबर 19 है x square plus y square plus z square बरबर 133 है x z बरबर y square है तो z और x का अंतर क्या होगा जो आपसे पूछा है तो यहां पर सबसे पहले आपको formula आना चाहिए x plus y plus z का whole square का क्या होता है formula x square plus y square plus z square plus 2 into x by plus y z plus z x अब यहां पर x plus y plus z का मान दिया है 19 तो यहां पर लिखेंगे 19 का square बरबर x square plus y square plus z square का मान है 133 तो यहां लिखेंगे 133 plus 2 into यह x by plus by z plus z x इसी तरह से रहेगा इसका भलू हम अब direct यहां पर लिखने दा रहे है यहां पर 5 में से 3 जाएगा तो 2 होगा और यह गुणा में 2 है इस तरह हैगा तो बटा में हो जाएगा यानिकि अब इसे solve करते हैं तो 11 में से 3 जाएगा 8 होगा और यहां पर 5 में से 3 जाएगा तो 2 होगा और 3 में से 1 जाएगा तो यहां भी आपका 2 होगा 228 बटे 2 यानिकि 114 दूनी 228 तो 114 हो गया अब देखिए आपके किफसंस में दिया है एकस जेड बरबर बाई स्कॉर इसका यूज करेंगे तो एकस जेड या जेड एकस इससे आप समझ सकते हैं तो जेड एकस का मान बाई स्कॉर है यहाँ बाई स्कॉर हम रखेगे तो एकस बाई पलस बाई जेड पलस बाई स्कॉर बरबर 114 हो गया बाई सभी में कॉमन है तो बाई कॉमन लेंगे तो यहां पर x बचेगा पलस यहां-z बचेगा पलस यहां पर जो कर दे हैं तो 6 का square यानिकी 36 हो जाएगा तो 36 बराबर यानिकी बाई या square का मान हमने 36 लिखा और 36 को जब factor में हम करेंगे तो 9 गुना 4 चार चार गुना 9 चार होता है तो यहां पर हम लिखी देते हैं 9 गुना 4 या 4 गुना 9 भी लिख सकते है अगर तो 4 गुना 9 लिखेंगे तो X कामान 4 होगा Z कामान 9 होगा यहाँ पर 9 गुना 4 लिखेंगे हैं तो X कामान 9 और Z कामान 4 होगया तो यहाँ पर देखिए Y कामान तो पहले ही बता दिया कितना 6 होगया और यहाँ compare करेंगे तो X का मान कितना हो गया है 9 और Z का मान कितना हो गया है 4 Qs में बोला है Z और X का अंतर क्या है यानि कि X और Z का अंतर आपसे पुछा है तो यहां पर देखिए यह आपका Qs है यहां हमने लिख दिया That means X का मान कितना है तो X का मान है 9 यहां पर हम लिख देते हैं 9 नमबर आपका कितना में दिया है वी नमबर उप्संस में दिया गया है पांच तो उप्संस नमबर भी इस प्रसंद का करेक्टेंशन हो जाएगा उप्संस नमबर भी में दिया है पांच यह आप लिख भी सकते हैं अंतर बरबर होगा बड़ा माइनस छोटा तो यहां पर यह ये पुछा गया था कियुपसंस यहां पर देख सकते हैं यह आपको दिया है तो यह एक फॉर्मूला पर वेस्ट क्यूपसंस है aq-bq क्या होता है a-b into a square plus b square plus ab अब देखिए यहां पर a का मान आपको clearly दिख रहा है देखिए क्या है root 3x और b का मान कितना है तो b का मान है कितना देखिए root 2 by अब formula में से arrange करेंगे तो यहां पर तो यह root 3x minus root 2 by तो है ही यहां फिर से लिख देते हैं root 3x minus root 2 by यह आपको कि लगली दिख रहा है यह हमने लिखा आप देखिए x square यहां पर a square करना है root 3x का square कितना होगा 3x square हो जागा plus b square root 2 by का square करेंगे तो 2 by square होगा उसके बाद plus ab यहांनि कि root 3x गुना root 2 by तो root 3 गुना root 2 तो root 6 होगा और x गुना by तो x by यहनि कि root 6 x by होगा अब compare करेंगे यहां x square है यहां पर 3x square है तो a का मान कितना है 3 है तो a का मान कितना होगा 3 उसके बाद यहां पर plus b by square plus 2y square तो b का मान कितना है 2 तो इसके बाद देखिए यहां पर पलस CXY यहां पर पलस रूट 6XY तो C कमान कितना है रूट 6 अब देखिए next step किफसस में क्या है A गुना B यानि कि 3 गुना 2 उसके बाद भागा कितना C कमान है रूट 6 तो 3 गुना 2 कितना होगा 6 और भागा रूट 6 तो 6 को हम लिख सकते है इस तरह से रूट 6 गुना रूट 6 और भागा यानि कि बाटा रूट 6 तो रूट 6 से रूट 6 एक कैंसल हो जागा यानि कि रूट 6 आपका इंसर होगा कोई सो ओप्संस है तो 99 का देखिए options नमबर B में दिया है रूट 6 अब देखिए next किफसंस किफसंस नमबर 100 किफसंस न 100 किफसंस आपका पूछा गया है ससे सीजेल टीर 1 2018 6 जून 2019 सिफ्ट ठड में यानि सीजेल परी 2018 का किफसंस है 6 जून 2019 को ठड शिफ्ट में ये किफसंस पूछा था यादि A plus B plus C बरवर 2 है A square plus B square plus C square बरवर 26 है तो Q plus B Q plus C Q minus 3 BC का मान्द क्या होगा तो यहां पर एक important formula यू तो देखें, AQ पलस BQ पलस CQ माइनस 3ABC का जो important formula है क्या है पर्यूज करेंगे, तो A पलस B पलस C बटे दो और bracket में लिखेंगे ये A square पलस B square पलस C square का 3 गुना, यानि कि 3 times of A square पलस B square पलस C square और इसमें साथ को घटा देना है A पलस B पलस C का whole square, अब इसे हम solve करते हैं, तो देखें क्या होता है, सबसे पहले A पलस B पलस C दिया है कितना? 2, तो यहाँ 2 होगा 2 बटा 2 और 3 गुना, यह दिया है A square पलस B square पलस C square का माण 26, तो 3 गुना 26 माइनस, A पलस B पलस C का माण कितना दिया है? 2, तो यहाँ पर हो जाएगा 2 का square, किपसंस नमबर 100, ओपसंस नमबर B में दिया गया है चहुत्ता, तो ओपसंस नमबर B इस प्रस्न का correct answer है, तो किपसंस नमबर 100 तक इस वीडियो में हम रह ले देते हैं, नेक्स्ट वीडियो किपसंस नमबर 101 से होगा, यूथ कमपर्टिशन टाइम्स, SSE 2023-15600 पलस, इसमें आपका जो दिया गया किपसंस है, SSE 2021 का सीजियल प्री और मेंस का किपसंस इस बुक में आपको मिलेगा, जो आप देख भी रहे होगे, तो सबसे लेटेस्ट बुक आपका यही है, यूथ कमपर्टिशन टाइम्स का, और भी SSE के लिए 2023 के लिए भी, तो इस बुक का आप बेस्ट सलोशन चाहते हैं, तो इस चैनल पर कंटिन्यू बने रहे है, SSE CGL Pre and Mass 2023 के लिए, या CHSL के लिए, या MTS के लिए, या GD के लिए, SSE के सारे एकजाम के लिए, और जो रेलवे वाले स्टुरिण्स है, मैथ का बहुत ही बेसिक से, अच्छी तरह से आप तैयारी करना चाहते हैं, एडवांस लिएवल का, तो इस बुक का आप परफेक्ट सलोशन कीजिए, तो आप में वो confidence जरूर रहेगा, जो SSE का किवसंस पूछा जाता है, क्योंकि रेलवे का किवसंस SSE के अपेच्छा थोड़ा सा उसमें low होता ही है, यानि कि question का quality थोड़ा सा कम रहता है, और SSE में questions का quality थोड़ा high रहता है, तो अगर जो SSE बाला आप बनाये रहेंगे previous year, तो रेलवे का आपसे बन ही जाएगा, तो next वीडियो के लिए आप चैनल को subscribe जरूर कर लिजी, अगर जो इस book का आप complete solution चाहते हैं, और SSE और रेलवे का आप best maths का solution करना चाहते हैं, तो इस चैनल पर आप हमेशा बने रहें,